आज का आयोजन हम लोगों ने कल प्रचार किया था कि भाई जो भी लोग हैं जिन खाने से वंचित रह रहे हैं और अपना खाना नहीं जुटा पा रहे हैं, जो समाज में जो मजदूर वर्ग है, जैसे कि काफ़ी पंद्रह बीस दिनों से फैक्ट्रियां बंद है नारोल इलाके के अंदर, और बांधकाम का जो काम होता है, जो श्रमजीवी लोग होते हैं, वो बांधकाम भी लगभग पंद्रह बीस दिनों से ठप पड़ा हुआ है। तो सुबह से हमारे ऊपर सौ से अधिक फ़ोन आए। कोई हमें नरोड़ा बुला रहा था, कोई हमें सरदार नगर बुला रहा था, कोई शिवरंजनी बुला रहा है, लेकिन हम इतनी जगह अभी नहीं पहुंच पाए, उसके लिए हम इतने कार्यकर्ता नहीं जुटा पाए आज। और कुछ पुलिस की भी पाबंदियां थी, वो ध्यान में रखते हम नहीं गए कहीं पे भी। लेकिन वटवा क्षेत्र के अंदर जितने भी श्रमजीवी, अधिक से अधिक वटवा क्षेत्र के अंदर श्रमजीवी लोग रहते हैं। नारोल इलाके की जितनी भी फैक्ट्रियां हैं, लगभग मेरा मानना लगभग पचास से साठ फैक्ट्री नारोल के अंदर और वटवा जीआईडीसी के अंदर है। जितनी भी फैक्ट्रियां लगभग पंद्रह बीस दिन से बंद पड़ी हुई है और उन लोगों की आर्थिक परिस्थिति इतनी नाजुक हो गई है कि अपना ना ही तो वो रोज़ कमाने और रोज़ खाने वाले लोग हैं। इसके ज़रिए जो है वो लोग उनका घर चल रहा था और उनकी कमाई बिल्कुल बंद हो गई थी और वो कमाई बंद हो जाने के कारण अपने बच्चों का वो पेट अभी नहीं पूरा कर पा रहे हैं, खाना भी नहीं पूरा कर पा रहे हैं। इन सब चीज़ों को देखते हुए हम लोग जो है आज हमारे पंद्रह बीस कार्यकर्ता हमारी संस्था द्वारा जन समस्या निवारण संस्थान है, जय महावीर सेवा संगठन है और हमारे मित्रगण सभी लोगों ने निर्णय लिया कि हमको इन लोगों की कुछ ना कुछ मदद करनी है और ये मदद जैसे भी हो, अगर वो लोग आ रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो हम उनके पास जाकर हमारा जो फूड पैकेज है, आज तुमने जो कि खिचड़ी बनाई थी और लगभग 500 फूड पैकेट बनाए थे और वो वितरण करने के बाद हम लोगों ने जो है तपेले में भर के और उनकी जगह पे जाके हम लोगों ने वितरण किया है और हमारे मन को काफ़ी संतुष्टि मिली है।